अगर आप ITI admission लेना चाहते हैं तो आपके लिए एक खुश खबरी है कि आपका ITI का admission स्टार्ट हो गया UP में तो उसके लिए आपका क्या करना होगा मैं डिटेल से बताऊंगा देखिए सबसे पहले आपको बीपी यूपी पे जाना होगा जहां पर आपको परसनल इसकी वेबसाइट को जाएगी यह देखिए यूपी का विवाहसाई प्रसिक्षड वाला यहां जाने के बाद आपको notification देख सकते हैं आप अपने mobile पर भी देख सकते हैं अगर laptop computer होगा वहां भी देख सकते हैं अगर आपका mobile में देख रहे हैं तो पहले उससे desktop mode में कर लीजिएगा अगर already desktop mode में होगा तो ठीक है नहीं तो desktop mode में कर लीजिएगा desktop mode में होने के बाद देखें तुड़ा एक मिनट रूप जाईए desktop mode में होने के बाद आपके पास ये page खुल कर आ जाएगा जहाँ पे लिखा होगा कि online submission of application for admission for session 2021 for government and private ITI यहनि की government और private ITI 2021 session के लिए admission स्टार्ट हो चुका है आप submit कर सकते हैं तो इस पे आप क्लिक करेंगे तो आपको सारी notification खुल कर सामने आ जाएगा देखिए यहां पे लिखा है बुक्तान का विकल्प जो है जो payment आपको देने होंगे बुक्तान net banking के माधियम से दे सकते हैं इसके लिए आपके पास compulsory है mobile नंबर होना ज़रूरी हो जिस पर OTP बेज़ेगा परमाड़ी कर करने के लिए फिर आपको SMS प्राप्त होगा आवेदन प्राप्त करने को mobile पर SMS द्वारा पुष्टी होगी जो सुलक है वो समाने और पिछड़ा वरक के लिए धाई सुरुपे है और अनुस्यची जाती और अनुस्यची जन जाती हो के लिए डेर सुरुपे है अनलाइन जो स्टार्ट हुआ है वो डेट मैं दिखा दूँ आपको 37 2020 यानि कि आजी से स्टार्ट हुआ है और 38 2020 रातरी बारा बज़े तक आप अनलाइन आवेदन कर सकते अगर आवेदन में कोई दिक्कत होगा तो आप मुझे कमेंट बाक्स में पूछ सकते हैं अगला वीडियो में बना दूँगा कि आप आवेदन पत्र कैसे बरेंगे बाई डिटेल एक एक फिलप करके भी मैं दिखा दूँगा तो उस वीडियो को आप देखना न तो यह याद रखिएगा एडमिशन स्टार्ट हो गया है भूलिएगा नहीं अपना रेजिस्टेशन स्टार्ट कर दीजे और कैसे करना है अगली वीडियो में बता दूँगा खारंबर के तो आज के लिए वीडियो में इतना ही थैंक्स वर वाचिंग इस वीडियो